भारत और पाकिस्तान के बीच में world cup 2023 का सेमीफाइनल मैच अगर हो जाए तो कितना ज्यादा मजा आएगा। अब ऐसा ही कुछ मौका बनते हुए नजर आ रहा है। चलिए हम आपको बताते हैं कैसे हो सकता है इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का सेमीफाइनल मैच। जैसा आप सभी को पता है, भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर एक आम मैच भी होता है तो पूरी दुनिया उसे देखने के लिए बेताब होती है और भाई रिकॉर्ड बनते हैं। अब जरा सोचिए, अगर भारत और पाकिस्तान के बीच में सेमीफाइनल मैच होगा तो फिर उसका क्रेज कैसा होगा। क्या आप इसके लिए एक्साइटेड हैं? जरूर से कमेंट बॉक्स में लिखना। तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि हाँ, एक बार और हो सकता है India versus Pakistan world cup 2023 में, क्योंकि अगर भारतीय टीम का मुकाबला सेमीफाइनल में होगा तो फिर इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के इस मैच को लेकर कितना ज्यादा क्रेज होगा शायद से कुछ कहा नहीं जा सकता। इससे पहले भारत और पाकिस्तान सेमीफाइनल में 2011 वर्ल्ड कप में आमने सामने थे, जहां पर भारतीय टीम जीती थी और सेमीफाइनल में पाकिस्तान हार गई थी। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में world cup 2023 में सेमीफाइनल मुकाबला आखिर हो कैसे सकता है। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप चैनल पर नया हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड क्रिकेट जुड़ी से तमाम सारी खबरें आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। फिलहाल 2023 की इस वर्ल्ड कप में लीग मैचेस में अगर हम बात करें तो भारतीय टीम अभी तक अनबीटन रही है और आठ में आठ मुकाबले जीतकर सोलह अंकों के साथ में टॉप पर है। और यह भी क्लियर है कि अब किसी भी टीम के सोलह अंक नहीं होने वाले हैं और भारतीय टीम टॉप पर ही रहेगी, ये क्लियर है। आप सभी को पता है कि world cup 2023 रॉबिन फॉर्मेट में हो रहा है। टॉप की चार टीमें ही सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी और ऐसे में जो टीम टॉप पर होगी उसका मुकाबला चार नंबर पर रहने वाली टीम के साथ में सेमीफाइनल में भिड़ेंगी। ठीक है, अब ऐसे में भारत टॉप पर रहेगी तो जो टीम नंबर चार पे जाएगी सेमीफाइनल होना उसी से तय है। ठीक है, और नंबर दो पे जो टीम होगी उसका नंबर तीन से मुकाबला होगा। तो फिलहाल भारतीय टीम नंबर टॉप, टॉप पर वन पर है और नंबर चार पर भारत और नंबर चार पर पाकिस्तान जाने के लिए काफी ज्यादा बेताब है। अब ये कैसे हो सकता है कि नंबर चार पे पाकिस्तान कैसे पहुंच सकती है, वो हम आपको बता देते हैं। जैसा आप सभी को पता है कि नंबर चार पे अभी न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड के पास में आठ अंक है, आठ में चार जीते हैं, आठ अंक है। वहीं पर पाकिस्तान के पास में भी आठ अंक है, चार जीत है आठ में और नंबर पांच पे है। यानी कह सकते हो उनका रन रेट थोड़ा सा बेहतर है पाकिस्तान से, इसलिए वो नंबर चार पे है। अब अगर पाकिस्तान का जो लास्ट मैच है इंग्लैंड के साथ में ग्यारह तारीख से है और न्यूजीलैंड का जो लास्ट मैच है वो है श्रीलंका के साथ में नौ तारीख को। अब अगर न्यूजीलैंड वहां पर श्रीलंका से हार जाती है तो फिर नंबर चार के वो जो सपना होगा उसका टूट जाएगा। वहीं पर नंबर छह पे अफगानिस्तान है, जिसने अपने सात मैचेस में चार जीते हैं और आज उसके दो मैच बाकी हैं। अगर न्यूजीलैंड, अगर अफगानिस्तान अपने दोनों मैच जीत जाती है तो फिर पाकिस्तान और न्यूजीलैंड कोई नहीं जाएंगे टॉप में। ठीक है, नंबर चार पे तो अफगानिस्तान जाएगी। लेकिन अगर, अगर लेकिन अगर अफगानिस्तान अपने दोनों मैच या एक मैच हार जाती है तो सपना उसका टूट जाएगा, वो नहीं जा पाएगी। ठीक है, तो पाकिस्तान अगर अपना बाकी बचा मैच जो इंग्लैंड के साथ में है वो जीत जाती है, न्यूजीलैंड अपना आखिरी मैच हार जाती है, तो फिर पाकिस्तान नंबर चार पे पहुंच जाएगी। अब ऐसे में भारत और पाकिस्तान का मैच हो जाएगा world cup 2023 में सेमीफाइनल में। तो अब आप बताओ, अगर भारत और पाकिस्तान का मैच हुआ world cup 2023 में सेमीफाइनल में तो उसके लिए आप कितना ज्यादा एक्साइटेड हैं? आप इसका इंतजार कर रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान एक बार फिर से world cup 2023 में आमने सामने हो और उसका मजा हमें देखने को मिले।
आपको क्या लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। और कितने लोग चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान सेमीफाइनल में ना मिले, डायरेक्ट फाइनल में मिले, इसके लिए कितने लोग एक्साइटेड हैं, सेमीफाइनल के लिए कितने लोग एक्साइटेड हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। एंड वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर पहली बार आए, मुझे पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो, चैनल को अभी तक क्यों नहीं किया। मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।